तो देखिए अभी का लेटेस्ट अपडेट लेटेस्ट न्यूस क्या है कि डिया और डियार करीब करीब 4% उसमें बड़ोत्री तै है तो जाहिर सी बात है कि अगर 4% की बड़ोत्री होगी तो आपका पेंशन भी बढ़ेगा इस पर पेंशन पूडल को अपरेट कैसे करना है इसके बारे में अल्रेडी हमने आपको बताया हुआ है इसलिए मेक शूर है कि आपने एटीज इंडिया चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है क्योंकि देखिए हमने पहले की वीडियो में आपको बताया थे 15 लाग पेंशनर को मिलने वाला है तो उसका क्या सही जानकारी आ इतना फाइदा होगा सिपाही से लेकर सुबेदार मेजर तक को क्या एरियर मिल सकता है बहुत डिटेल में सही और सटिक जानकारी आप तक पहुंचाते है इसलिए आप मेक शूर है कि अपने इटेज इंडिया चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है चलिए अब आते हम अप करतें का क्योंकि यह जुलाई का लास्ट डेट खतम हो चुका है तो जो आपको यहां पर आकरा आएगा वह जुलाई का आएगा तो इसके लिए मैंने एक छोटा सा नोट बनाया हुआ हुआ है वीडियो काफी छोटा होगा इसलिए सुरू से लेकर लास्त तक जरूर देख आपको देखने को मिल जाएगा कैसे आएगा सब हमने आपको बताया हुआ चली अब हम अपने टॉपिक पर इसको अच्छे से समझते का मतलब होता है कंज्यूमर प्राइज इंडेक्स यह डिसाइड करती है कि महंगाई भत्ता और महंगाई रहत जिसे डेनेस कहते हैं यहा अब यह अब ऐसा नहीं कि आज 31 जुलाइग खतम हो गया तो आपको तुरंट का तुरंट आपको मिल रहा है नहीं ऐसा नहीं होता यह आपको नों को एक दस दिन पंद्रह दिन बीज दिन बाद मिलेगा तो यह जो आकड़ा है जून का आकड़ा पहले से ही मिल गया था हम को जिसके बारे में हमने discussion भी किया आपसे तो अब क्या है कि देखिए जुलाइग दोजार चौवीस का जो आंकड़ा आएगा अभी जो अगस्त अभी खतम हुआ है तो उससे यह पता चलेगा कि जनवरी दोजार पचीस में कितना डिय और हो सकता है इस चीज को इस concept को समझ यह consumer price index में June का वैल्यू जो आया था एक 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 इंडेक्स वैल्यू देती है तो जो का इंडेक्स वैल्यू आया था उससे हमने जून का डेटा सारा अनलिसिस किया था अब जुलाइगा डेटा चुक्छी अगस्त कंप्लीट हो गया तो मिल जाएग आपको एक महीने बा इनका वैल्यू तो हमें पता चलेगा कि जन्वरी दोजार पचीस में वह डिया और का वैल्यू कितना बढ़ सकता है ठीक है तो यह जन्वरी दोजार पचीस का डेटा जो है वह हमारा कंफर्म्ड होगा अभी आप जुलाई का एक बार ऑफिशियल डेटा आने दीजिए अब 4% बढ़ने की संभावना अभी जो आएगा उससे समझ आजाएगा अप्रॉक्स 57 परसेंट जाएगा 4 परसेंट बढ़ेगा तो यह जुलाई 2024 से जो हम लोगों को मिलने वाला है वह 53 परसेंट जो एकदम कंफर्म्ड यह मिलेगा कब यह भी एक आंकलल हलाकि सरकार के तरफ से कोई अभी इसके बारे में discussion नहीं हुआ है लेकिन September और October में देखने को मिल जाएगा तो September में देखने को मिलेगा तो यहां पर concept समझना क्या है कि अगर September में हम लोगों को मिलेगा तो जुलाई और अगस्त दो महिने का एरियर मिलेगा और अगर आपको अक्टूबर में दिये और और 53% मिलेगा तो जुलाई अगस्त और सेप्टमबर तीन महिने का एरियर मिलेगा तो यही दो और तीन महिने में हमें सब बोलता हो और यह कोई बहुत बड़ा नहीं होने वाला दो चार हजार रुपे की बात है बस अब अब बात है कि इसका भी हुआ बन जा करेंगे जनवरी 2025 का कि उसमें क्या हो सकता है वैसे चार परसेंट बढ़ने की संभावना है अब जनवरी 2025 में जुलाई से जितने भी सुरू होंगे ना जो भी वैल्यू आएगा ऐसी पीन इंडेक्स का वह अब जनवरी 2025 से लागू होगा जुलाई 2024 वाला तो जो है वो ला करेंशन आपको पसंद जरूर आया होगा लेकिन फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है किसी भी टाइप का क्वेश्चन है आपको पता है नीचे कमेंट करके पूश सकते हैं को यह सुझाओ देना चाहते हैं वो भी आप हमारे साथ जरूर शेर किजिएगा एक सिंपल सी रीजन की वह आपको वहां पर बढ़ा हुआ दिखेगा एनिवे इस पर्स पेंशन पोडल को अगर ऑपरेट करना है तो हमने आपको बताया हुआ है कि बिना लॉग इन किये हुए आप इस पर्स पेंशन पोडल में अपना माइग्रेशन स्टेश देख सकते हैं क्योंकि यहां पर आपको एक क्लिक हेर का मैसेज आएगा बस इस पर आपको क्लिक करना है और यहां से आप अपना बैंक के काउंट नंबर जिस बैंक में आपका पेंशन आता है और आइडेंटिफायर में आप अपना इस परसनल नंबर जो आपका इसी रेजिमेंटल और हुआ या नहीं हुआ और जीवन पर्मान पत्र भरना कैसे वह अपने मुबाइल फोन से आप बहुत आसान तरीके से भर सकते हैं इसके बारे में भी हमने आपको बताया हुआ है तो फिलाल आज की इस वीडियो में इतने ही फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट एंट्रेस्टिंग व लंदे मात्रम